हेलो बच्चों, कैसे आप सभी लोग? आज हमारा इंग्लिश का चैप्टर 22 जिसका नाम है अ बुक रिव्यू ये हम करने वाले हैं, मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हिंदी में, ठीक है? इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे की भी वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएँगे, ठीक है? तो देखो, इस चैप्टर का नाम क्या है? अ बुक रिव्यू मतलब कि यहाँ पे हम एक बुक का रिव्यू करने वाले हैं। मतलब कि उसके बारे में बताने वाले हैं, वो बुक कैसी है, क्या चीज़ उसमें है, क्या वो बुक पढ़ने लायक है या नहीं, ये होता है एक बुक रिव्यू में, ठीक है? अब देखो, इसमें पहले तो आपको एक यहाँ पे नॉवल दिया गया है, एक अब बोल सकते हो स्टोरी दी गई है, उसके बाद उसका इस चैप्टर के एंड में रिव्यू दिया गया है, ओके? तो चलो देखते हैं कैसे है। देखो यहाँ पे क्या George secret key to the universe. यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं, सीक्रेट सीक्रेट की मतलब आप बोल सकते हो चाबी, एक खुफिया चाबी। यूनिवर्स मतलब क्या, ब्रह्मांड आप बोल सकते हो, मतलब कि जॉर्ज की एक खुफिया चाबी ब्रह्मांड की, मतलब कि जॉर्ज ने कुछ ऐसा किया, कुछ ऐसा बनाया जिससे उसको एक ब्रह्मांड की चाबी मिल गई। वो कहीं भी आ सकता है, कहीं भी जा सकता है, कुछ भी कर सकता है, वैसे टाइप की चाबी। तो कैसे मिली, वो क्या चीज़ थी जिसे चाबी बोला जाता है ब्रह्मांड का, इस चैप्टर में बोला गया है, तो वो सब हम देखते हैं आगे, ओके? चलो स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या आपको दिया गया है, यहाँ पे है George dad is an ardent environmentalist. तो देखो अर्डेंट मतलब क्या आप बोल सकते हो, पैशनेट, ठीक है। इन्वायरमेंटलिस्ट मतलब क्या होता है, जो लोग इन्वायरमेंट के लिए मतलब कि पर्यावरण के लिए काम करते हो। क्या बोले, जो जॉर्ज के डैड थे, जो पिताजी थे, वो एक बहुत ही ज़्यादा पैशनेट मतलब बहुत ही जी जान लगा के इन्वायरमेंट के लिए काम करते थे। In fact both his parents are convinced that modern inventions of science and technology have caused a lot of damage on the earth. क्या बोल रहे हैं, और यहाँ तक कि जो उसके माता पिता थे, किसके, जॉर्ज के, वो ये मानते थे कि जो आ, जो नए नए आविष्कार हो रहे हैं मशीन के और जो भी चीज़ों के हो रहे हैं साइंस के द्वारा, वो सब जो हमारे पर्यावरण को है, जो हमारी पृथ्वी को है, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। ऐसा जॉर्ज के माता पिता का मानना था। और आगे क्या है, they are committed to the cause of saving the planet. और क्या बोल रहे हैं कि वो एक कॉज मतलब कि एक काम से जुड़े हुए थे, जो काम था आ, हमारे प्लेनेट को, हमारे ग्रह को बचाना, धरती को बचाना, ठीक है। किससे बचाना, खत्म होने से बचाना, बर्बाद होने से बचाना। They use a bicycle instead of a car. क्या बोल रहे हैं कि वो लोग क्या करते थे, वो लोग बाईसाइकिल यूज करते थे, एक मतलब कि साइकिल आप बोल सकते हो, कार की बजाय, ठीक है। कार की बजाय वो क्या, साइकिल का यूज़ करते थे, ताकि प्रदूषण नहीं हो, जो कार से धुआं सब निकलता है उससे हमारा जो हमारी हवा है वो ख़राब होती है, प्रदूषित होती है, तो इसके लिए वो लोग साइकिल का यूज़ करते थे, ओके। आगे क्या है, there is a there is a ban on TV and computers in their houses. और क्या बोल रहे हैं कि उनके घर में टीवी और कंप्यूटर पर बैन था, मतलब कि कोई भी उसका इस्तेमाल नहीं कर सकता था, उस पर रोक थी। They don't buy things like bread and biscuits. और क्या बोले, वो ब्रेड और बिस्किट ऐसी चीज़ें नहीं खरीदते थे। They eat only vegetarian and home cooked food.
और क्या बोल रहे हैं? वो सिर्फ़ सब्ज़ियाँ और घर पे पका हुआ खाना ही खाते थे। They even use candles to light the house to avoid using electricity यहाँ पे आपको क्या बोल रहे हैं देखो कि जो जॉर्ज के माता पिता थे, वो लोग इलेक्ट्रिसिटी के बजाय, बिजली के बजाय अपने घर में उजाला करने के लिए बिजली के बजाय कैंडल्स का इस्तेमाल, मोमबत्ती का इस्तेमाल करते थे, ठीक है? आगे क्या poor George has to suffer a lot of jeering and ridicule from his friends because of all this देखो यहाँ पे यहाँ पे जीयरिंग एंड रिडिक्यूल मतलब क्या? चिढ़ाना, परेशान करना, ठीक है? तो यहाँ पे क्या बोले, जो बेचारा जॉर्ज था, पुअर जॉर्ज मतलब कि जो बेचारा जॉर्ज था, उसे बहुत सारी मुश्किलें झेलनी पड़ती थी, जैसे कि उसके दोस्त उसे चिढ़ाते थे और उसकी बेइज्जती करते थे ये सब की वजह से कि अरे तेरी मम्मी डैडी क्या करते हैं, साइकिल इस्तेमाल कर, करते हैं घर में मोमबत्ती जलाते हैं, कैंडल जलाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ नहीं करते हैं, कैसे पुराने ज़माने वाले ख्याल वाले हैं। तो इस तरीके की मतलब आप समझ लो चिढ़ाते थे, जिससे जॉर्ज को परेशान होना पड़ता था। अब देखो आगे क्या है, actually George doesn't think that either the TV or computer is a bad thing. और क्या बोल रहे हैं कि असल में, एक्चुअली मतलब असल में क्या बोल रहे हैं, जॉर्ज सोचता था कि टीवी और कंप्यूटर कोई भी बुरी चीज़ नहीं है। जैसे कि उसके माता पिता सोचते थे, उसका उल्टा जॉर्ज सोचता था कि टीवी और कंप्यूटर कुछ भी बुरी चीज़ नहीं है। He has tried to tell his parents that it's possible to save the earth using the computers and the internet. और क्या बोल रहे हैं कि जो जॉर्ज था वो अपने माता पिता को ये बात बताने की कोशिश करता था कि हम कंप्यूटर और इंटरनेट का इस्तेमाल करके अर्थ को बचा सकते हैं। But no, in their house there can't be any discussion on that issue. क्या बोल रहे हैं, लेकिन नहीं, इनके घर में मतलब किसके, जॉर्ज के घर में, जॉर्ज के माता पिता के घर में इस बात पर कोई भी चर्चा नहीं हो सकती थी कंप्यूटर और टीवी ये सबको लेके। George always likes to know why. और क्या बोल रहे हैं, जॉर्ज को हमेशा जानना रहता था कि ऐसा क्यों, मतलब उसके घर में क्यों नहीं, वो इस्तेमाल क्यों नहीं कर सकते, वो हमेशा जानना रहता था। लेकिन जो उसके माता पिता थे, जो जॉर्ज के, वो इस बात पे कभी भी कोई भी चर्चा नहीं करते थे। But who is to answer his questions, वो क्या बोले, लेकिन जो जॉर्ज था उसके सवालों के जवाब फिर कौन देता जब उसके माता पिता कुछ बात ही नहीं करते थे। His parents think that he is still too young to understand global issues. क्या बोले कि उसके माता पिता ये सोचते थे कि जॉर्ज अभी बहुत छोटा है, जो दुनिया के इश्यूज, जो दुनिया की परेशानी है, जैसे इन्वायरमेंट की, पेड़ काटना, ग्लोबल वार्मिंग, ये सबको लेके अभी जॉर्ज बहुत छोटा है, वो समझेगा नहीं कि किस बात के, किस वजह से वो लोग टीवी, कंप्यूटर, कार का इस्तेमाल नहीं करते हैं। अभी देखो आगे आपको क्या है, one day however George unexpectedly acquires a new friends and next door neighbour Annie. क्या बोल रहे हैं कि एक दिन क्या हुआ जॉर्ज को एक नया दोस्त मिला है, एक उसकी नई दोस्त बनी जो उसकी पड़ोसी थी, ठीक है? क्या नाम था उसका? एनी। अभी देखो आगे क्या है यहाँ पे। Annie's father Eric is a brilliant scientist and ever willing to answer all of George question. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो एनी के पिताजी थे एरिक, वो एक बहुत ही ज़्यादा आप बोल सकते हो महान साइंटिस्ट थे, ठीक है? बहुत ज़्यादा दिमाग वाले साइंटिस्ट थे जो जॉर्ज के हर एक सवाल का जवाब देने के लिए तैयार थे। अभी देखो आगे क्या है, Eric has built a super super intelligent computer named Cosmos. और क्या बोल रहे हैं, जो एरिक थे, जो एनी के पिताजी थे, उन्होंने एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा, बहुत ही ज़्यादा सुपर कंप्यूटर जिसे बोलते हैं वो बनाया था उनका, जिसका नाम उन्होंने दिया था कॉस्मोस, ठीक है। आगे क्या है, कॉस्मोस हैज़ इनक्रेडिबल पावर। क्या बोले, जो कॉस्मो ये कंप्यूटर है उसके पास इनक्रेडिबल पावर, मतलब बहुत ही ज़्यादा पावर्स थे उसमें। कैसे पावर्स थे, क्या कर सकते हो आगे देखते हैं। It can literally open windows on the universe and take you to any planet, star, comet and even to a black hole. And of course Cosmos can also bring you back from there. क्या बोले देखो यहाँ पे कि ये जो कंप्यूटर था कॉस्मोस, ये एक खिड़की खोल सकता था यूनिवर्स में किसी भी प्लेनेट, स्टार, कॉमेट और यहाँ तक कि ब्लैक होल पर भी जाने के लिए, ठीक है। आप कोई भी आ, कोई भी ग्रह हो यूनिवर्स का, कोई भी स्टार हो, कोई भी कॉमेट हो, या तो ब्लैक होल, यहाँ तक कि ब्लैक होल में भी जाने की एक खिड़की खोल सकता था, वहाँ पर आप जा सकते थे। और हाँ, कॉस्मोस सिर्फ आपको वहाँ भेजता ही नहीं था, वहाँ से आपको वापस घर भी ला सकता था। ऐसा नहीं कि आप वहाँ पे गए वापस पृथ्वी पे नहीं आ सकते हो। कॉस्मोस में इतनी पावर थी कि वो आपको भेजता भी था और वहाँ से वापस भी लेके आ सकता था वही खिड़की से। ओके, आगे क्या, however Cosmos depends entirely on the information that is fed into it by people. आगे देखो, आगे क्या है आपको, people people like Eric who do the research and thinking that can make Cosmos work. क्या बोले, जो कॉस्मो एक कंप्यूटर था ये पूरी तरह से निर्भर था कि इंसानों पर निर्भर था, क्योंकि इंसान जो भी उसके अंदर जानकारी डालते थे वो उसी पे वो काम करता था, ठीक है। जैसे कि एरिक जो इस कंप्यूटर कॉस्मोस पर रिसर्च करता था और जो भी सोचता था वही काम कॉस्मोस करता था, ठीक है। आगे गए, science can be used for a good cause and a group of good scientist like Eric have vowed to use people's welfare. क्या बोले कि जो साइंस है वो अच्छी चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि एरिक जो है ये इन्होंने बहुत से लोगों की भलाई के लिए साइंस का इस्तेमाल किया था। Unfortunately there is one odd angry scientist who wants to use science for his all for his own selfish motives. क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि लेकिन बदकिस्मती से एक साइंटिस्ट था, बहुत गुस्सैल ऐसे साइंटिस्ट था जो साइंस को अपने मतलब के लिए, अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना चाहता था, ठीक है। आगे क्या है, he is planning to steal Cosmos and all of Eric's research so that he can establish his own rule on another planet. क्या बोल रहे हैं कि वो जो साइंटिस्ट था वो प्लान कर रहा था कि वो जो एरिक का कंप्यूटर है कॉस्मोस उसको चोरी कर ले और उससे वो एक दूसरे प्लेनेट पे जाए, दूसरे ग्रह पर जाए और वहाँ पर वो राज करे, ठीक है। It so it so happens that only George can do something to overcome the wicked plans of nasty scientist.
क्या बोल रहे हैं कि उस समय ऐसा था कि ये जॉर्ज जो था, जिसके माता पिता टेक्नोलॉजी साइंस में यकीन नहीं करते थे, बुरा मानते थे, तो बोले ये जो जॉर्ज था यही सिर्फ एक ऐसा था इंसान जो ये बुरे साइंटिस्ट के जो भी बुरे इरादे थे इसको ख़त्म कर सकता था, इसके सामने खड़ा हो सकता था, ठीक है। अब देखो आगे क्या बोले, if want to, if you want to know what adventures he undertakes and what strategies he has to use to stop the power hungry scientist, you have to read the novel George secret key to the universe. क्या बोल रहे हैं कि अगर आपको जानना है कि जॉर्ज कौन कौन से एडवेंचर मतलब कि रोचक यात्रा ये सब पे गया और कौन कौन सी उसने स्ट्रेटजीज ली, ली मतलब कौन कौन सी योजना उसने बनाई उस भूखे साइंटिस्ट को, को उस ताकत के भूखे साइंटिस्ट को रोकने के लिए, अगर ये सब आपको जानना है तो आपको एक नॉवेल पढ़नी पढ़नी पड़ेगी जिसका नाम है George secret key to the universe. ये पढ़ने के बाद आपको मालूम पड़ेगा, ठीक है। अब देखो ये हमारी हो गई, यहाँ पे स्टोरी कंप्लीट हो गई है जो थी नॉवेल थी जो। अब यहाँ से इसका रिव्यू स्टार्ट हो रहा है, तो हम सीखेंगे कि कैसे रिव्यू दिया जाता है, यहाँ पे हमें बताया गया है, ठीक है। क्या है देखो यहाँ पे, the author of this wonderful adventure is Lucy Hawking. क्या बोल रहे हैं कि जो हम जो ये हमें बताई गई है कहानी, जो ये वंडरफुल एडवेंचर के बारे में दिया गया है, इसके ऑथर मतलब इसको लिखने वाले हैं Lucy Hawking. The story of the novel is imaginary but it also includes plenty of charts, photographs, boxes that give you hard facts about our solar system, galaxies, space and the whole universe. क्या बोल रहे हैं कि ये जो स्टोरी है ये पूरी एक कल्पना पे बनी हुई है, लेकिन जो ये नॉवेल है इसके अंदर आपको बहुत सारे फोटोग्राफ मिलेंगे। आ, किसके मिलेंगे? आ, हमारे जो सोलार सिस्टम है और जो गैलेक्सीज है, जो स्पेस है, जो हमारे स्पेस में ये ग्रह ये सब है और यूनिवर्स, ये सब के फ़ोटोज़ दिए रहेंगे, जिससे आपको एक जो नॉवल रहेगी पढ़ने में और भी ज़्यादा रोचक लगेगी और भी ज़्यादा मज़ेदार लगेगी, ठीक है। आगे क्या है, this information this information has been presented in very simple, easy to understand manner by none other than Stephen Hawking, who is said to be the one of the greatest scientists of our times. क्या बोल रहे हैं कि ये जो जानकारी है इसको एकदम एकदम सिंपल तरीके से, एकदम आसान तरीके से दर्शाया गया है, बताया गया है, ताकि इसको आसानी से समझ पाए। और ये किसने किया है? ये हमारे सदी के, ये जो बोला जाता है कि हमारे समय के सबसे बड़े साइंटिस्ट जिन जिनका नाम है स्टीफन हॉकिंग, ठीक है। तो देखो स्टीफन हॉकिंग के बारे में आपने पढ़ा होगा, अगर पढ़े नहीं तो सुने भी होंगे। ये सबसे महान साइंटिस्ट थे जिनको बहुत कम उम्र में इनका पूरी बॉडी काम करना बंद कर दी थी, एक मशीन की मदद से बोलते थे, लेकिन उसके बाद भी इन्होंने कई रिसर्च की, कई किताबें लिखी, तो इसके लिए ये बहुत ही महान माने जाते हैं, ठीक है। आगे क्या अभी देखो, his achievements are all the more astounding as he is a victim of many physical ailments. क्या बोल रहे हैं कि उनकी जो कामयाबी थी उसको और भी ज़्यादा अच्छे से माना जाता है। तो यहाँ पे एस्ट्राउंडिंग मतलब क्या है आप बोल सकते हो, और भी, और भी ज़्यादा अच्छा, अद्भुत आप बोल सकते हो।
एलिमेंट मतलब क्या आप बोल सकते हो, रोग, बीमारी आप बोल सकते हो, ठीक है। क्या बोल रहे हैं कि उनकी कामयाबी को और भी ज़्यादा सराहा सराहा जाता है क्योंकि वो एक फ़िज़िकल बीमारी, फ़िज़िकल रोग के विक्टिम थे, ठीक है, मरीज़ थे। He has to use a wheelchair to move about about and uses a computerized voice system in order to speak. क्या बोल रहे हैं कि उनको एक व्हील चेयर का इस्तेमाल करना पड़ता था इधर से उधर जाने के लिए, और उनको बोलने के लिए एक कंप्यूटराइज्ड वॉइस, मतलब कि एक कंप्यूटर की मदद से आवाज़ जनरेट होती थी जो वो बोलना चाहते थे, तो उसकी मदद से बोलते थे। यहाँ तक कि वो बोल भी नहीं पाते थे। इनके शरीर पे, इनके सर पे कुछ कंप्यूटर लगा रहता था जिसकी मदद से वो कंप्यूटर रीड करता था कि क्या इनके दिमाग में क्या चल रहा है, और फिंगर्स पे भी उनके लगा रहता था, तो उसकी मदद से जो भी वो बोलना चाहते थे वो सुनाई देता था, वो कंप्यूटर बोलता था, ठीक है। देखो अभी आगे क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, the story of Stephen Hawking's triumph over his physical disabilities is itself an inspiring adventure. क्या बोल रहे हैं कि स्टीफन हॉकिंग की जो एक जीत थी अपनी जो फिजिकल डिसेबिलिटीज़ के खिलाफ थी, तो वो भी एक तरीके का इंस्पायरिंग एडवेंचर, मतलब कि एक तरीके से हमें उससे हम एक सीख ले सकते हैं कि कैसे इतनी सारी बीमार हुई होने के बाद भी वो उससे लड़े और अपने जीवन में इतनी कामयाबी हासिल की, ठीक है। अब आगे क्या देखो, the book includes very attractive and expressive sketches drawn by Gary Parsons. क्या बोल रहे हैं, ये जो बुक है इसमें बहुत सारी अट्रैक्टिव, मतलब कि हमें अट्रैक्ट करने वाली, हमें अपनी तरफ खींचने वाली बहुत सारे स्केचेस है जिसको बनाया है गैरी पार्सन्स ने, इन्होंने उसको ड्रॉ किया है, ठीक है। आगे क्या देखो लास्ट में, it is true that the excessive use of science and technology can give rise to certain problems. क्या बोल रहे हैं कि ये माना जाता है कि बहुत ज़्यादा साइंस और टेक्नोलॉजी का यूज़ करने से कई प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। जैसे कि आप अगर देखोगे कई अभी आप समझ लो जो चीज़ें बनती है लोग उसमें केमिकल ये सब का मिलावट करके जल्दी, अब समझ लो फल सब्ज़ी का एग्जांपल ले लें तो क्या करते हैं, केमिकल ये सब मिला के उसको जल्दी जल्दी बड़ा कर देते हैं। जो चिकन रहता है उसको इंजेक्शन दे के जल्दी रेडी कर देते हैं ताकि खाने के लिए बन जाए। तो ये सारी चीज़ें देखो साइंस की मदद से ही हो रही है ना, लेकिन क्या है नुकसानदेह है, इससे हमें नुकसान पहुँचता है। आप देखो ध्यान दिए होगे, आप फ़ोन का यूज़ करते हो तो बहुत ज़्यादा हमें लत लग जाती है फ़ोन की, तो उससे आँख ख़राब हो जाती है। तो ये सब भी चीज़ें कैसे है, नुकसान पहुंचाती है। तो इसके लिए कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा यूज़ करने से वो नुकसान एक, एक समय पर आकर उससे नुकसान पहुंचने लगता है। ओके, क्या है, but turning away from technology is not the solution. लेकिन क्या बोले कि एकदम से टेक्नोलॉजी छोड़ देना, उसको इतने से दूर कर देना, उससे कुछ वास्ता नहीं रखना, तो ये सब जो है, ये सब कैसे है, ये सब भी कोई सॉल्यूशन नहीं है। ये सब भी करने जाएंगे तो ये भी थोड़ा नुकसान पहुंचाएगा। आज के समय में अगर बिना टेक्नोलॉजी के रहेंगे तो हम लोगों से पीछे रह जाएंगे, ठीक है।
That is why the Hawkings have given an important message in his book. क्या बोले, इसके लिए जो हॉकिंग है इन्होंने एक बहुत ही खास संदेश, एक मैसेज दिया अपनी बुक में। क्या है बुक, वो मैसेज क्या है? More research, more studies and a commitment to use them not for selfish gain but for the welfare of the entire living world. क्या बोल रहे हैं कि ज़्यादा रिसर्च मतलब ज़्यादा खोज की जाए, ज़्यादा पढ़ाई की जाए और एक कमिटमेंट रहे कि वो सारी चीज़ें जो भी रिसर्च करेंगे, जो भी खोज करेंगे, वो लोगों की भलाई के लिए रहे, ना कि अपने फ़ायदे के लिए रहे। ठीक है, तो ये उन्होंने बोला है कि हमें ज़्यादा रिसर्च, ज़्यादा खोज करनी चाहिए, ज़्यादा पढ़ाई करनी चाहिए, लेकिन आखिर में आके हमें ये सारी चीज़ें इंसानों की भलाई के लिए, दूसरों की भलाई के लिए करनी चाहिए, ना कि अपने फ़ायदे के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स दूंगा, तो अगला वीडियो आप ज़रूर देखना। ये वीडियो जो मैंने आपको कराया इसका अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो। अभी मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.